हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको अपने स्क्रीन पे दिख रहा है, हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। यह एक एक mathematical Operation है। चलिए पहले इसको देख लेते हैं। जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ पे हमारे पास a divided by two bracket start two plus two and bracket close equal किसके होगा, ये चीज़ हमें यहाँ पे फाइंड करनी है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड दे देता हूँ। अगर आप इन 10 सेकंड के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप करके बता सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को अब देख लेते हैं। इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा कि इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको बोडमास का यूज करना है, जो एक फॉर्मूला है। चलिए मैं इसको बता देता हूँ। जैसे कि आपने यहाँ पे देख लिया है बोडमास। बोडमास किस तरह यूज होता है। सबसे पहले हमें क्या करना होता है, जो हमारे पास ब्रैकेट है, जो भी हमारा डिनोट करता है ब्रैकेट को, फिर हमें उसके बाद क्या करना है, ऑर्डर फॉलो करना है जो हमारे पास ऑर्डर दिया गया है। और उसके बाद आप कर सकते हैं डिवाइड, और डिवाइड के बाद आपको चेक नेक्स्ट स्टेप है आपका मल्टीप्लिकेशन, आपको मल्टीप्लाई करना है। उसके बाद आपको करना है उसे प्लस, और लास्ट में जाकर आपको करना है उसे सब्ट्रैक्ट। इस तरह से आप बोडमास के फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं। चलिए हम इसे बोडमास के फॉर्मूले से ही यूज कर लेते हैं। जैसे कि आपको सबसे पहले हम देख लेते हैं वो जो बोडमास का फॉर्मूला हमारे पास बनता है उसके अनुसार क्या होगा हमारे पास। सबसे पहले हमें ब्रैकेट देखना है। अगर आप ब्रैकेट देखोगे तो हमारे पास यहाँ पे ब्रैकेट है, तो हमारे पास यहाँ पे हम अगर ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं तो हमारे पास कितना आ जाता है, टू प्लस टू होता है हमारे पास फोर, यानी कि हमारे पास ए डिवाइडेड बाय टू और यहाँ पे हमारे पास क्या होगा फोर। अब नेक्स्ट जो हमारे पास स्टेप होगा वो होगा हमारे पास ऑर्डर। ऑर्डर हमने इसको सॉल्व कर दिया है जो अंदर ब्रैकेट के अंदर ऑर्डर बन रहा था। उसके बाद आप बोडमास के बाद आप कर सकते हैं डिवाइड, यानी कि हमें यहाँ पे ए डिवाइड टू करना है जो होता है हमारे पास फोर। अब हमारे पास यहाँ पे नेक्स्ट जो बचा है वो है हमारे पास मल्टीप्लिकेशन, हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है। फोर मल्टीप्लाई फोर हमारे पास होता है सिक्सटीन। तो इस तरह से आप बोडमास का यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास अगर नेक्स्ट स्टेप हो गए वो होगा आपके पास, आप उसे प्लस करेंगे और जो नेक्स्ट होगा वो आप उसे सब्ट्रैक्ट करेंगे। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। मैक्सिमम जो बच्चे होंगे इस क्वेश्चन को रॉन्ग सॉल्व कर सकते हैं। वो किस तरह इसे सॉल्व करेंगे वो देखेगी। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे वो क्या करेंगे, ए डिवाइडेड बाय टू और यहाँ पे वो करेंगे फोर प्लस यहाँ पर टू प्लस टू करेंगे फोर, जो हमारे पास उसके बाद वो क्या करेंगे, सीधे मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि एट डिवाइडेड बाय एट हो जाएगा, जो होगा हमारे पास वन, यानी कि जो वन आएगा वो हमारे पास क्या होगा, रॉन्ग आंसर होगा। जो इसका राइट आंसर है वो है हमारे पास सिक्सटीन। इस तरह से आप इस तरह के क्वेश्चन को इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं।